प्रश्न नौ, x प्लस वाई बराबर y प्लस एक्स की जांच करें यदि x बराबर दो बटा तीन, y बराबर चार बटा सात। तो प्रश्न नौ का पहला क्या दिया हुआ है, x बराबर दो बटा तीन कॉमा y बराबर चार बटा सात। तो x बराबर कितना दिया हुआ है, दो बटा तीन और y बराबर दिया हुआ है चार बटा सात। तो क्या जांच करना है, तो जांच करना है x प्लस वाई बराबर y प्लस एक्स, ठीक है, यानी x जोड़ y किसके बराबर है, y जोड़ x के बराबर है, ये जांच करना है। और x और y का मान दिया हुआ है, तो देखिए x के जगह पे x का मान रखेंगे, यानी x बराबर कितना है दो बटा तीन, तो x के जगह पे रख देंगे दो बटा तीन प्लस y बराबर है चार बटा सात, यानी y के जगह पे क्या रखेंगे चार बटा सात बराबर y कितना है चार बटा सात, x कितना है दो बटा तीन, तो इस तरह लिख लेंगे, यानी x के जगह पे x का मान, y के जगह पे y का मान। तो दो बटा तीन जोड़ चार बटा सात बराबर चार बटा सात जोड़ दो बटा तीन, इस तरह से हो जाएगा। अब इसको हल कर लेंगे, अगर दोनों तरफ बराबर आया तब तो ये जांच हो जाएगा कि सही है। तो देखिए सात और तीन का लघुत्तम क्या होगा, सात और तीन का लघुत्तम हो जाएगा सात तिया इक्कीस, सात और तीन का लघुत्तम सात तिया इक्कीस, तो तीन सते इक्कीस, तो सात दूना चौदह प्लस सात तिया इक्कीस, तो चार तिया बारह बराबर सात और तीन का लघुत्तम इक्कीस, तो सात तिया इक्कीस, तो चार तिया बारह, तीन सते इक्कीस, तो सात दूना चौदह, इस तरह लिख लेंगे दोनों तरफ। अब देखिए चौदह और बारह को जोड़ेंगे तो कितना आएगा, चौदह दस चौबीस दो छब्बीस, यानी छब्बीस बटा इक्कीस आ गया इधर। बारह और चौदह को जोड़ेंगे तो बारह दस बाईस चार छब्बीस, तो छब्बीस बटा इक्कीस, तो बराबर के बायां तरफ भी छब्बीस बटा इक्कीस आया और बराबर के दायां तरफ भी छब्बीस बटा इक्कीस आया, इसका मतलब है ये जांच सही है। तो x प्लस वाई बराबर y प्लस एक्स क्या है, सही है। देखिए दोनों तरफ बराबर आया है, यानी x प्लस वाई बराबर y प्लस एक्स ये सही है, यानी क्रम को बदल दें। जैसे देखिए x प्लस वाई यहाँ पे है, यहाँ पे क्रम बदल गया है, y को पहले लिख दिया है, x को बाद में जोड़ा है, और यहाँ पे x पहले है y बाद में है। तो जोड़ में क्या होता है, क्रम बदलने पे भी कोई फर्क नहीं पड़ता है, उत्तर दोनों का बराबर ही आता है, जैसे यहाँ पे आया है। तो दो बटा तीन को चार बटा सात के साथ जोड़ें या चार बटा सात को दो बटा तीन के साथ जोड़ें, उत्तर दोनों का बराबर आएगा। तो इसको कौन सा नियम कहते हैं, इसको कहते हैं योग का क्रम विनिमय नियम। ठीक है, ये कौन सा गुण है, योग का क्रम विनिमय गुण है। दूसरा, दूसरा में क्या दिया है, x बराबर माइनस चार बटा पाँच एवं y बराबर कितना दिया है, तीन बटा दस। तो x बराबर दिया है माइनस चार बटा पाँच एवं y बराबर तीन बटा दस। तो क्या क्या जांच करना है, x plus Y बराबर y plus x, यानी x प्लस वाई बराबर y प्लस एक्स जांच करना है कि x प्लस वाई बराबर है किसके बराबर है, तो y प्लस एक्स के। तो x का मान कितना है, माइनस चार बटा पाँच, तो x के जगह पे लिख लेंगे माइनस चार बटा पाँच प्लस y के जगह पे क्या लिख लेंगे, तीन बटा दस। तो y के जगह पे क्या लिखेंगे, तीन बटा दस, x के जगह पे लिख लेंगे माइनस चार बटा पाँच, इस तरह लिख लेंगे। तो x के जगह पे x का मान, y के जगह पे y का मान, ठीक है, y के जगह पे y का मान, x के जगह पे x का मान, इस तरह लिख लेंगे। अब यहाँ पे पाँच और दस का लघुत्तम, तो पाँच और दस का लघुत्तम पाँच से दस कट जाता है, यानी दस होगा। पाँच और दस का लघुत्तम दस, तो पाँच दूना दस, तो माइनस चार दूना माइनस आठ। देखिए पाँच और दस का लघुत्तम दस हो जाएगा, तो पाँच दूना दस, पाँच से दस दो बार में कट जाता है, तो दो और माइनस चार को गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, माइनस चार गुना दो यानी माइनस आठ। दस से दस एक बार में कटता है तो तीन गुना एक तीन बराबर दस और पाँच का लघुत्तम क्या हो जाएगा, दस। दस और पाँच का लघुत्तम हो जाएगा दस, तो दस से दस एक बार में कटता है तो तीन गुना एक तीन, प्लस, प्लस का चिन्ह है तो प्लस का चिन्ह देंगे। पाँच से दस दो बार में कटता है, पाँच दूना दस तो चार दूना आठ, तो माइनस चार है इसलिए माइनस आठ हो जाएगा। इसको कोष्टक में ले लेंगे क्योंकि प्लस बगल में प्लस है इसलिए इसको कोष्टक में ले लेंगे। तो माइनस आठ प्लस तीन क्या हो गया, आठ माइनस में है तीन प्लस में है, तो घटाएंगे तो आठ में से तीन गया पाँच, लेकिन आठ बड़ा है तीन से और बड़ा संख्या माइनस में है तो इसको माइनस का चिन्ह देंगे, यानी माइनस पाँच बटा दस आ गया बराबर। अब यहाँ पे प्लस माइनस क्या होगा, माइनस, कोष्टक हटाएंगे तो तीन माइनस आठ बटा दस तो हो जाएगा माइनस। अब देखिए पाँच से दस कट जाएगा दो बार में, पाँच दूना दस तो कितना हो गया माइनस एक बटा दो बराबर, यहाँ पे तीन माइनस आठ क्या होगा, तो आठ माइनस में है तीन प्लस में है, यानी आठ में से तीन गया पाँच, लेकिन आठ तीन से बड़ा है और बड़ा संख्या के साथ माइनस का चिन्ह है तो माइनस का चिन्ह देंगे यहाँ पे बटा दस। पाँच से दस काट देंगे दो बार में तो कितना आ गया माइनस एक बटा दो बराबर, यहाँ पे भी आ गया माइनस एक बटा दो। तो बराबर के बायां तरफ भी माइनस एक बटा दो है और बराबर के दायां तरफ भी माइनस एक बटा दो है, यानी ये जांच हो गया है। देखिए दोनों तरफ बराबर आया है तो इसका मतलब ये सही है, एक्स प्लस वाई बराबर वाई प्लस एक्स। तो ये कौन सा नियम है, योग का क्रम विनिमय नियम है, यानी एक्स को वाई के साथ जोड़ें या वाई को एक्स के साथ जोड़ें कोई फर्क नहीं पड़ता है, दोनों का उत्तर बराबर आएगा। तो ये है योग का क्रम विनिमय नियम।